Hello Friends, Computer Science Kurkul Channel पे आपका बहुत स्वागत है Basics of Operating System Short Course का जे Lecture No.11 है जो कि है आपका Types of OS और आज हम लोग जानेंगे Network Operating System के बारे में जो चलिए देख लेते हैं कि आज का जो हमारा Lecture है उसका Content क्या है सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Types of OS यानि कितने तरह का आपका जो है Operating System होता है जो कि Functionality, Features के हिसाब से इसको Categorize किया गया है उसके बाद फिर हम बात करेंगे Network Operating System की जो की आपका एक टाइप है Operating System का उसके बाद फिर हम बात करेंगे Advantage and Disadvantage की Network Operating System के बारे में तो अगर ये सारा कुछ आपको जानना है तो आप इस पूरे वीडियो को सुरू से लेकर के लास्त तक ध्यान से देख सकते हैं मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Computer Science Guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ बेल आइकन के बटन को भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप काउन हो जाए और जब भी कोई लेटिस्ट वीडियो में अपने चैनल पे अपलोड करूँ उसकी जानकारी उसका नोटिफिकेशन इंस्टेंटली आपको आपके डिवाइस पे अवलेबल हो जाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं से लेक्चर को सबसे पहली चीज टाइब आफ ओएस मैं कई बार बता चुका हूँ आपको कि जो ओपरेटिंग सिस्टम होता है आपका उसको उसके फीचर और उसकी फंक्शनाल्टी के हिसाब से कटेगराइस किया गया है और उसी कटेगरीज को हम लोग टाइब से बोलते हैं जिसमें पहला था आपका बैच ओपरेटिंग सिस्टम उसके बाद फिर हम लोगों ने बात की time sharing operating system की उसके बाद distributed operating system, network operating system के बारे में आज हम बात करेंगे और real time operating system के बारे में आने वाले lecture में हम बात करेंगे batch operating system, time sharing operating system और distributed operating system के बारे में मैंने पहले ही lecture बना रखा है अगर वो आपने नहीं देखता है तो description में link चेक किजिए वहाँ आपको playlist का link मिल जाएगा उस पे click करके आप इन बाकी तीन के lecture को जो है देख सकते हैं और आज का जो हमारा focus होगा वो है network operating system के बारे में तो अब चलिए आये देखते हैं कि क्या होता है आपका network operating system run on the server computer यानि ऐसा operating system जो server computer पर run करता है that is called network operating system एक बात मैं आपको बता दो सबसे पहले कि server क्या होता है server कुछ नहीं होता server आपका एक program होता है जो की computer पर run कर रहा होता है और वो उस computer पे सिर्फ server ही run कर आते हैं basically इसलिए उसी computer को server कहा जाता है लेकिन computer आपका hardware है server आपका hardware चीज नहीं है वो software होता है वो program होता है लेकिन उस computer पर सिर्फ server का ही program run कर रहा होता है इसलिए उस पूरे computer को हम लोग server computer जो है बोल सकते हैं लेकिन आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि server आपका software होता है ना कि hardware अब आपको एक चीज पता होगा कि server क्या होता है server जैसे आप कोई भी browser से कोई भी site वगरा खोलते हैं तो क्या होता है कि server से आपका data file जो भी होता है आता है और आपको browser पर display होता है कि server आपका एक computer है जिस पर server program रन कर रहा होता है और जरूरत पढ़ने पर वो आपको serve करता है जो कि आप URL और IP address के थ्रूँ जो है आप hit कर सकते हैं server से request जो main server operating system का जो concept है यानि जो operating system है ये करता क्या है provide the capability of managed data, user, group, security, application and other network functionality Network operating system का main purpose ही यही है कि जो server को functionality चाहिए over the internet वो provide करा है जैसे कि data को manage करना obviously server पर आपका data ही होता है तभी तो आप browser से जब भी आप उसको hit करते हैं URL या को request भेजते हैं तो आपको data देता है उसके बाद user, group, security, application इन सबको manage करता है क्योंकि आपको server पर login करते हैं तो वहाँ पर user होता है उनके groups होते हैं security वहाँ होनी चाहिए because कोई भी hack कर सकता है server को अगर security नहीं है तो application वहाँ पर run कर रहे होते हैं और बहुत से network functionality होती है जो server को चाहिए होता है और वो network operating system वो server को provide कराता है जो main purpose है जो main मकसद होता है और जो main functionality है network operating system की वो है आपका allow to share file and printer access among multiple computer in network network operating system का main purpose यह है कि file sharing आसानी से हो सके printer access आपका multiple computer के बीच में हो सके अगर वो same network में belong करते हो तो printer access का जो concept है यह आपने office वगएरा में देखा होगा कि वहाँ पे क्या होता है कि सारे computer से अपना सारे employee use कर रहे होते है अपना अपना computer बट printer वहाँ पे कहीं एक जगा लगा होता है क्योंकि वो printer भी उस network में होता है और अगर आपका network operating system नहीं है तो आप उसको access नहीं कर पाएंगे तो यह एक major role है आपका network operating system का जो कि देखने को आपको मिल जाएगा office वगारा में अब चलिए आईए कुछ example देख लेते हैं network operating system के ताकि आपको चीजे जो है और अच्छी तरह से clear हो जाए Microsoft Windows Server 2003 यह आपका network operating system है मतलब simple operating system है लेकि network operating system है जो कि server वगेरे अप इंस्टॉल होता है server 2008 भी आपका network operating system का अच्छा example है Unix हो गया Linux हो गया और Mac OS X यह सारे के सारे आपके network operating system के example है और एक चीज और मैं बता दूँ आपको कि जरूरी नहीं है कि network operating system है तो वो server पे ही installed होगा वो अगर चाहे तो आप अपने laptop desktop पे भी install कर सकते हैं उसको ऐसे ही easily use कर सकते हैं लेकिन आप उसकी फुरी functionality इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे यह चीज अलग है कि आप उसकी फुरी functionality इस्तेमाल नहीं करेंगे तो कोई मतलब नहीं बनता है इसलिए network operating system को server वगएरे पे installed किया जाता है चलिए अब आईए कुछ advantages की बात कर लेते हैं जो network operating system को आपको देखने को मिलता है सबसे पहला चीज centralized server is stable यह एक centralized server की बात आती है जहां पे एक जगह आपका operating system run कर रहा होता है सारे program run कर रहे होते हैं और सारी users जो है अपने अपने location से उसको access कर रहे होता है तो सारा कुछ एक central जगह पे होता है तो वो थोड़ा सा stable होत security को भी easily manage किया जाता है क्योंकि distributed नहीं है तो एक जगह सारी चीज़े है software और जो भी program run कर रहे हो तो उनकी security भी आसानी से manage किया जाता है technology और software का upgrade भी आसानी से हो जाता है क्योंकि आपका एक ही जगह पे है और network operating system का सबसे अच्छा example यह है और सबसे बड़ा benefit यह है कि अगर आपको कोई server access करना है चाहे Google का चाहे Facebook का चाहे Instagram का किसी भी site का तो आपके लिए जरूरी नहीं है कि आप उस location पर आप आप कहीं से भी क्या कर सकते access कर सकते यह सबसे बड़ा advantage है आपका network operating system का अब चलिए आये कुछ this advantage की बात कर लेते हैं सबसे बड़ा advantage है कि high cost of buy इ इसलिए कोई normal user या day to day life की use के लिए हम इसको install नहीं करते हैं या purchase नहीं कर सकते बड़ी बड़ी जो company होती है वही इस चीज को आपकी बैठाती है क्योंकि उनको उतना जरूरत होती है तो उसी साब से वो उसका cost भी bear कर सकते हैं जो next इसका problem है disadvantage हो है कि dependency on central location for most of the operation यानि कि हर काम के लिए आपको central location पे जो है dependent होता है होना पड़ता है ये भी आपका थोड़ा सा disadvantage है लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है उसके बाद एक जगा centralized है बहुत सारा load उसके उपर पड़ता है तो इसलिए regular maintenance और regular update की भी आपको जरूरत पड़ती है क्योंकि network में है बहुत सा आपको जो है ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आया होगा कि network operating system आपका होता क्या है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको जो है like कीजिए share कीजिए comment कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe button को press करके subscribe क कर दीजिए ताकि notification आपका on हो जाए thank you for the one